नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को Class 6 Vasant का पाठ अक्षरों का महत्व, जिनके लेखक गुणाकर मुले जी हैं, इसका मैं MCQ पढ़ाने जा रही हूं। और इससे पहले बच्चों मैं Class 6 Vasant और Class 6 Bal Ram Katha का सारा वीडियो बना चुकी हूं। उसको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं, अक्षरों का महत्व, इसका MCQ। तो इसमें देखिए बच्चों, कुछ इसमें जो है पैराग्राफ दिया गया है। तो पैराग्राफ अगर पढ़ लेंगे तो आपको MCQ यानी बहुविकल्पीय प्रश्न बनाने में, पढ़ने में आसान हो जाएगा। तो पहला इसमें देखिए पैराग्राफ में क्या दिया गया है कि दुनिया में अब तक करोड़ों करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं, हजारों पुस्तकें रोज छपती हैं, तरह तरह के अक्षरों में हजारों की तादाद में रोज ही समाचार पत्र छपते रहते हैं। इन सब के मूल में है अक्षर। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि आदमी अक्षरों को न जानता तो आज इस दुनिया का क्या हाल होता। तो इसमें देखिए क ख ग तीन प्रश्न है। क प्रश्न है, संसार में पुस्तकों की क्या स्थिति है? तो इसका उत्तर है, हजारों पुस्तकें प्रतिदिन छपती है, अब तक संसार में करोड़ों पुस्तकें छप चुकी है। ख का है, पुस्तकों और समाचारों का छपना कैसे संभव हो पाया है? उत्तर है, पुस्तकों और समाचारों का छपना अक्षरों के कारण ही संभव हो सका है। यदि अक्षर न होते तो आज हजारों पुस्तकें और समाचार पत्र न छप पाते। ग का प्रश्न है, अक्षरों के बिना दुनिया की क्या हालत होती? उत्तर है ग, यदि अक्षर न होते तो दुनिया की हालत बड़ी विचित्र होती। आज हमारे पास जो पुस्तकें पुस्तकों में सुरक्षित ज्ञान का अथाह भंडार है, वह अक्षरों के कारण ही संभव हो पाया है। दूसरा पैराग्राफ देखिए, हमारी यह धरती लगभग पाँच अरब साल पुरानी है। दो तीन अरब साल तक इस धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल तक केवल जानवरों और वनस्पतियों का ही इस धरती पर राज्य रहा। आदमी ने इस धरती पर कोई पाँच लाख साल पहले जन्म लिया। धीरे धीरे उसका विकास हुआ। कोई दस हजार साल पहले आदमी ने गांवों को बसाना शुरू कर दिया। वह खेती करने लगा। वह पत्थरों के औजारों का इस्तेमाल करता था। फिर उसने तांबे और कांसे के भी औजार बनाए। तो देखिए इतने जो हम लोग पढ़े हैं दो पैराग्राफ, तो इसके अंतर्गत जो है इतना बहुविकल्पीय प्रश्न आपके बनेंगे MCQ. तो अब आपको आसान हो जाएगा समझने में। पहला है, यह धरती कितने साल पुरानी है? क पाँच अरब साल, ख चार अरब साल, ग तीन अरब साल, घ अनुमान नहीं लगाया जा सकता। तो यह धरती कितने साल पुरानी है? उत्तर है क पाँच अरब साल पुरानी है। और दूसरा प्रश्न है, आदमी से पूर्व इस धरती पर किसका राज्य था? क सभी प्रकार के जीव जंतुओं का, ख जंगली जीवों का, ग देवताओं का, घ केवल समुद्री जीवों का, क्योंकि धरती पर पानी ही पानी था। तो आदमी से पूर्व इस धरती पर किसका राज्य था? उत्तर है क सभी प्रकार के जीव जंतुओं का। और तीसरा प्रश्न है, आदमी ने कितने साल पहले अस्तित्व लिया? तो इसमें है दो लाख साल, ख छः लाख साल, ग पाँच लाख साल, घ दस लाख साल। तो तीसरा प्रश्न है, आदमी ने कितने साल पहले अस्तित्व लिया? तो उत्तर है ग पाँच लाख साल। चौथा प्रश्न है, गांव का विकास कितने वर्ष पूर्व हुआ? क दस हजार, ख पंद्रह हजार, घ छः हजार, घ पाँच हजार। तो दिया है गांव का विकास कितने वर्ष पूर्व हुआ? उत्तर है क दस हजार वर्ष पूर्व। पांचवा प्रश्न है, मनुष्य ने खेती के लिए किन किन औजारों का प्रयोग किया? क लोहे तांबे चांदी, ख लोहे तांबे कांसे, ग लोहे तांबे लकड़ी, घ लोहे तांबे सोने। तो मनुष्य ने खेती के लिए किन किन औजारों का प्रयोग किया? उत्तर है ख लोहे तांबे कांसे। तीसरा प्रश्न है, प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के जरिए अपने भाव व्यक्त किए, जैसे पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र। इन चित्र संकेतों के बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए, जैसे एक छोटे वृत्त के चूहों और किरणों की द्योतक रेखाएं खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था। बाद में यही चित्र ताप या धूप का द्योतक बन गया। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तो देखिए इसमें प्रश्न है कि क प्रागैतिहासिक मानव से क्या अभिप्राय है? उत्तर है प्रागैतिहासिक से अभिप्राय है इतिहास से पहले का काल। जब से मनुष्य ने लिखना शुरू किया तब से उसके इतिहास का पता चलता है। इससे पहले के काल को प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है। तो इसको समझ लिए होंगे बच्चों कि प्रागैतिहासिक काल किसको कहा जाता है। दूसरा प्रश्न है, मानव ने सबसे पहले अपने भाव कैसे व्यक्त करने शुरू किए? उत्तर, ख, मनुष्य ने अपने भावों को सबसे पहले चित्रों के ज़रिए प्रकट करना शुरू किया। वह पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र बनाकर अपने भाव प्रकट करता था। ग का प्रश्न है, भाव संकेत अस्तित्व में कब आए, सोदाहरण लिखिए। उत्तर है, चित्र संकेतों के बाद भाव संकेतों की शुरुआत हुई। एक छोटे गोल, गोले के चारों ओर रेखाएँ खींचकर सूरज का चित्र बना दिया गया। बाद में यही चित्र धूप के लिए काम में लाया जाने लगा। अब देखिए चौथा पैराग्राफ में क्या है। अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। आदमी अपने विचार और अपने हिसाब किताब को लिखकर रखने लगा। तब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से इतिहास आरंभ हुआ। किसी भी कौम या देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमी के लिखे हुए लेख मिलने लगे जाते हैं। इस प्रकार इतिहास को शुरू हुए मुश्किल से छह हजार हुए हैं। उसके पहले के काल को प्रागैतिहासिक काल यानी इतिहास के पहले का काल कहते हैं। अब देखिए इसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। पहला प्रश्न है, नए युग की शुरुआत कब से मानी जाती है? क, जब जब मनुष्य ने बोलना सीखा। ख, जब मनुष्य ने अक्षरों की खोज की अर्थात जब विचार लिखे जाने लगे। ग, जब मानव इमारतें बनाकर रहने लगा। घ, जब मनुष्य में प्रतिस्पर्धा की भावना आई। तो नए युग की शुरुआत कब से मानी जाती है? उत्तर है ख, जब मनुष्य ने अक्षरों की खोज की अर्थात जब विचार लिखे जाने लगे। दूसरा प्रश्न है, अक्षरों की खोज से क्या हुआ? क, कई सभ्यताओं के विचार मिल गए। ख, मनुष्य अपने विचार हिसाब किताब लगाकर प्रस्तुत करने लगा। ग, भाषा का आदान प्रदान होने लगा। घ, इनमें से कोई नहीं। तो अक्षरों की खोज से क्या हुआ? उत्तर है ख, मनुष्य अपने विचार हिसाब किताब लिखकर प्रस्तुत करने लगा। तीसरा प्रश्न है, इतिहास का आरंभ कब से हुआ? इसका उत्तर है क, लगभग छह हजार वर्ष पूर्व। चौथा प्रश्न है, इतिहास से पहले के काल को नाम दिया गया। क, प्राचीन काल, ख, प्रागैतिहासिक काल, ग, मध्यकाल, घ, ऐतिहासिक काल। तो इतिहास से पहले के काल को नाम क्या दिया गया? उत्तर है ख, प्रागैतिहासिक काल। पांचवा प्रश्न है, मनुष्य को सभ्य कब माना गया? क, जब उसने चित्र संकेतों की खोज की। ख, जब उसने भाव संकेतों की खोज की। ग, जब उसने विचारों का आदान प्रदान बोल कर किया। घ, जब उसने अक्षरों की खोज की। तो मनुष्य को सब सभ्य कब माना गया? उत्तर है घ, जब उसने अक्षरों की खोज कर ली। पांचवा है पैराग्राफ।
अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। अक्षरों की खोज करने के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिखकर रखने लगा। इस प्रकार एक पीढ़ी के ज्ञान का इस्तेमाल दूसरी पीढ़ी करने लगी। अक्षरों की खोज करने के बाद पिछले छह हजार सालों से मानव जाति का तेजी से विकास हुआ। तो इसमें प्रश्न है क ख ग। क प्रश्न है, मनुष्य की सबसे बड़ी खोज किसे माना जाता है? उत्तर है क, मनुष्य की सबसे बड़ी खोज अक्षरों के आविष्कार को माना जाता है। ख का है, अक्षरों की खोज ने सभी को कैसे लाभान्वित किया? उत्तर है ख, अक्षरों की खोज के बाद मनुष्य विचारों को लिखकर सहेजने लगा, जिससे एक पीढ़ी का ज्ञान दूसरे पीढ़ी तक पहुंचने लगा। ग का प्रश्न है, अक्षरों की खोज से मानव जाति का विकास कैसे संभव हुआ? उत्तर है ग, अक्षरों की खोज से मानव जाति का विकास संभव हुआ क्योंकि अब मनुष्य अपने पूर्वजों के क्रियाकलापों से लिखित रूप में अवगत होने लगा, जिससे उसे नवीन कार्य करने का आधार प्राप्त होने लगा। इससे मनुष्य के विकास का क्रम तेजी से चलने लगा। तो बच्चों, इसी के साथ पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों, आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है, उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।